उमेश पराशर हमारे साथ लाइव जुड़ गए, उनसे बातचीत करेंगे। उमेश, बताइए फिलहाल आप क्या देख रहे हैं और ये जो दौरा है प्रियंका गांधी का बेहद अहम हो जाता है क्योंकि सिंधिया के घर से वो हुंकार भरने वाली है। आज उनके कार्यक्रम की क्या क्या रूपरेखा रहने वाली है?
देखिए संस्कृत बिल्कुल सही बात है कि अभी जो ग्वालियर है वो राजनीति का हॉट स्पॉट बना हुआ है और इस समय हम समाधि स्थल पर लक्ष्मीबाई रानी लक्ष्मीबाई समाधि स्थल पर खड़े हुए हैं, जहां पर प्रियंका गांधी 11 बजे पहुंचेंगी और यहां से श्रद्धांजलि देंगे और उसके बाद सीधे सभा स्थल। मैं आपको पीछे की तस्वीरें बता देता हूँ।
जी।
इस समय हम जो रानी लक्ष्मीबाई है उसकी समाधि पर खड़े हुए हैं और ये महत्वपूर्ण दौरा है प्रियंका गांधी का और महत्वपूर्ण दौरा इसीलिए भी है क्योंकि ये सिंधिया के गढ़ में प्रियंका गांधी का ग्वालियर में पहला दौरा है और सबसे खास बात इसमें निकल कर ये आ रही है कि समाधि स्थल पर जाएंगी, यानी कहीं ना कहीं जो अठारह सौ सत्तावन के जो सिंधिया परिवार के जो संबंध है कहीं ना कहीं उसको घेरा जाता था, उसी को लेकर अब प्रियंका गांधी यहाँ पर पहुंचेंगी और कांग्रेस और कांग्रेस सिंधिया पर हमलावर कहीं ना कहीं होते हुए नजर आएगी।
जी बिल्कुल।
और जिस तरह से यहाँ से सीधे सभा स्थल जाएंगी और सभा स्थल पर वो आम सभा को संबोधित करेंगी। कांग्रेसी जो कार्यकर्ता है उनमें काफी उत्साह है और ये लग रहा है कि लगभग उनका साफ तौर पर कहना है कि एक लाख से अधिक जो लोग हैं, कार्यकर्ता हैं, वो अलग-अलग जिलों से यहाँ पर पहुंचेंगे और जो सभा है उसको ऐतिहासिक बनाएंगे।
जी।
आप देख सकते हो मेरे पीछे ये सुरक्षा की दृष्टि से अभी से आप देख सकते हो पूरे लक्ष्मीबाई समाधि पर सुरक्षा का पूरा जायजा लिया जा रहा है और तकरीबन यहाँ पर जो 2018 के जो चुनावी नतीजे थे उनको एक बार फिर उससे भी अधिक जो सीट हैं वो कांग्रेस लाने की लगातार कोशिश में है। लगातार जो बड़े नेता हैं वो कह रहे हैं कि जो 150 पार इस बार कांग्रेस की सरकार, तो लगातार जो कांग्रेसी है वो भी सिंधिया पर हमलावर होते हुए नजर आ रहे हैं। जिस तरह से हमने देखा दिग्विजय सिंह ने लगातार कहा कि अठारह सौ सत्तावन में जो पहले जो किला जो गढ़ था वो ढहा था, अब उसको बिखेर देंगे।
जी।
इस तरह से लगातार जो नेता है, बड़े नेता हैं कांग्रेस के, वो सिंधिया पर हमला हो, बर होते हुए नजर आ रहे हैं। अब अगर प्रियंका गांधी के दौरे की बात की जाए तो कार्यकर्ता में काफी उत्साह, अहम दौरा माना जा रहा है और ये दौरा अहम इसीलिए भी माना जा रहा है कि जिस तरह से कर्नाटक में जो प्रियंका गांधी के दौरे हुए थे और यही वजह है कि लगातार जो कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार बनी, अब कांग्रेस ही चाहते हैं कि मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस का और प्रियंका गांधी लगातार प्रचार प्रसार करें, स्टार प्रचारक के रूप में उभरे और मध्य प्रदेश में भी और अन्य राज्यों में भी कांग्रेस की सरकार बनाए।
जी।
तो कुल मिलाकर अब प्रियंका गांधी का ये दौरा है वो सिंधिया पर लगातार हमलावर होते हुए नजर आएगा और इसके बाद कांग्रेस लगातार इसको जो अठारह सौ सत्तावन की।
जी। बिल्कुल सिंधिया पे भारी पड़ता ये नजर आएगा और इतिहास बनाने की हुंकार में जुट गई है अब कांग्रेस, लेकिन इसका परिणाम क्या होने वाला है तो विधानसभा चुनाव के परिणाम में ही पता चलेगा। बहुत शुक्रिया उमेश जानकारी के लिए। खबर दिल्ली।